क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस video में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग Zerodha Kite में long term के लिए शेयर्स को परचेस कर सकते हैं। इस video के साथ कंटिन्यू करने के लिए आपको Zerodha में ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए और आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। और यहाँ पे मेरे पास Zerodha में ट्रेडिंग अकाउंट है और डीमैट अकाउंट भी ट्रेडिंग अकाउंट के साथ लिंक्ड है। तो सबसे पहले हमें ये मेक श्योर करना है कि हम जो भी स्टॉक परचेस करना चाहते हैं उसके लिए जो पैसा चाहिए उतना पैसा हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में है। तो यहाँ पे हम लोग फंड्स में जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे अराउंड eighteen thousand rupees available margin है। और जो भी आप लोग स्टॉक परचेस करना चाहते हैं, जितना भी आपके मन में है उतना पैसा आपको यहाँ पे अवेलेबल मार्जिन में दिखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, watch list में जो भी स्टॉक हम लोग परचेस करना चाहते हैं उसे ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं परचेस करूँगा आईटीसी। आईटीसी को मैंने ऑलरेडी watch list में ऐड किया है, तो अभी मैं इसको डिलीट करता हूँ। अगर आपके watch list में जो स्टॉक आप लोग परचेस करना चाहते हैं वो नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ आके सर्च करना है। तो आईटीसी को मैं सर्च करता हूँ और यहाँ पे एनएसई और बीएसई एक्सचेंज में जो आईटीसी लिस्टेड है वो दो ऑप्शन आ रहा है। मैं एनएसई यहाँ पे ऐड करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग कर्सर को इस स्टॉक के ऊपर लेके जाते हैं, स्टॉक के नाम के ऊपर लेके जाते हैं, तो हमें कुछ बटन्स दिखाई देते हैं। यहाँ पे बी है, ये कहता है बाई, यस है, ये कहता है सेल। यहाँ पे अगर हम इस बी के ऊपर क्लिक करते हैं तो बाई करने के लिए विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग स्टॉक को परचेस कर सकते हैं। पर यहाँ पे मैं अभी परचेस नहीं करूँगा तो मैं कैंसिल के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे और भी ऑप्शंस अवेलेबल है चार्ट का, तो हम लोग पहले चार्ट देखेंगे। मैं इस चार्ट को ओपन करता हूँ इस बटन के ऊपर क्लिक करके। यहाँ पे चार्ट ओपन हो गया है और यहाँ पे एक और बटन है ऊपर और ये कहता है पॉप आउट चार्ट। इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो एक नए विंडो में चार्ट आपको दिखाई देगा। यहाँ पे एक और बटन है, इसके ऊपर अगर हम लोग क्लिक करते हैं तो बाई और सेल करने का ऑप्शन, मार्केट डेप्थ और पोजीशंस, ओपन ऑर्डर्स, ये सब डिटेल्स हमें यहाँ पे दिखाई देता है। तो यहाँ पे भी हम लोग इस बाई बटन के ऊपर क्लिक करके स्टॉक को परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग बाई बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। बाई करने के लिए जो विंडो है वो अभी ओपन हो गया है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे हमें जो एक्सचेंज है उसे सेलेक्ट करना है। आईटीसी जो स्टॉक यहाँ पे मैं बाई कर रहा हूँ ये एनएसई में भी अवेलेबल है और बीएसई में भी अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं एनएसई को सेलेक्ट करूँगा। आप बीएसई भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोग बीएसई से परचेज करना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रेगुलर, कवर और आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स है। यहाँ पे हम लोग रेगुलर ऑर्डर को सेलेक्ट करेंगे।
यहाँ पे हमें ये चेक करना है कि intraday में बाई करना है या long term के लिए बाई करना है। अगर हम लोग intraday के लिए बाई करते हैं तो हमें उस stock को जिस दिन बाई करते हैं उसी दिन सेल करना पड़ेगा, क्योंकि intraday में हमें उसी दिन उसे स्क्वायर ऑफ करना है। Long term के लिए अगर हम लोग बाई करते हैं तो हम लोग उस stock को जब चाहे तब सेल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग आज परचेस कर रहे हैं long term के लिए तो अगर हम लोग चाहते हैं तो आज ही उसको सेल कर सकते हैं या फिर 10 साल के बाद भी उसको सेल कर सकते हैं। यहाँ पे intraday में अगर हम लोग बाई करते हैं तो हमें मार्जिन मिलता है, लेवरेज मिलता है। मतलब है कि दस हज़ार रुपये के stock को परचेस करने के लिए हमारे अकाउंट में दस हज़ार रुपया होने की ज़रूरत नहीं है। जो trading अकाउंट आप लोग यूज़ करते हैं वहाँ पे जो लेवरेज है उसके हिसाब से आपके अकाउंट में कम पैसा है तो भी चलेगा, पर long term में जब हम लोग बाई करते हैं तो हमें पूरा अमाउंट देना पड़ता है। ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करना है, तो मैं एंटर करता हूँ पाँच क्वांटिटी। और यहाँ पे हमें दो ऑप्शन है, मार्केट प्राइस में बाई करने का या फिर जो भी प्राइस हम लोग चाहते हैं उस प्राइस में बाई करने का। यहाँ पे अगर हम लोग मार्केट प्राइस में बाई करते हैं तो क्या होता है, जो भी प्राइस में मार्केट में कोई सेल कर रहा है उसी प्राइस में हम लोग उसको बाई करेंगे। या फिर अगर आप चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफिक अमाउंट में मुझे इसे बाई करना है तो आप लोग लिमिट चेक करके यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं आपका दाम। यहाँ पे क्या होता है कि अगर कोई आप जो यहाँ पे दाम एंटर करते हैं उसी प्राइस में बेचना चाहता है तभी आप लोग उस stock को बाई कर सकते हैं, नहीं तो नहीं। अगर हम लोग मार्केट सेलेक्ट करते हैं तो जो भी प्राइस में कोई बेचता है उस प्राइस में हम लोग परचेज करेंगे। यहाँ पे अगर हम लोग इस आईटीसी की stock देखेंगे तो स्प्रेड बहुत कम है, तो सिर्फ पाँच पैसे का डिफरेंस है यहाँ पे। और यहाँ पे बहुत सारे लिक्विडिटी भी है, मतलब बहुत सारे सेलर्स भी है और बहुत सारे बायर्स भी है, बहुत क्वांटिटी में बाय और सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ये दिखाता है कि मार्जिन रिक्वायर्ड, मतलब है कि यहाँ पे मैंने क्वांटिटी एंटर किया है पाँच, तो पाँच क्वांटिटी के आईटीसी को अभी long term के लिए परचेस करने के लिए मुझे one thousand one hundred and seven rupees चाहिए। यहाँ पे रिफ्रेश बटन है, अगर इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो ये वैल्यू चेंज होता है क्योंकि हम लोग मार्केट प्राइस में यहाँ पे बाई कर रहे हैं और मार्केट प्राइस चेंज होता रहता है, वो एक फिक्स्ड प्राइस नहीं है। यहाँ पे अगर हम लोग लिमिट एंटर करते हैं तो ये यहाँ पे चेंज नहीं होता है क्योंकि हम लोग एक पर्टिकुलर प्राइस में stock को बाई करना चाहते हैं, तो, तो उस वक्त मार्जिन रिक्वायर्ड जो है वो चेंज नहीं होता है। यहाँ पे अगर मैं intraday सेलेक्ट करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मुझे फाइव टाइम्स का लेवरेज मिल रहा है। तो पाँच क्वांटिटी intraday में बाई करने के लिए मुझे सिर्फ two hundred and twenty one rupees चाहिए, पर long term के लिए बाई करने के लिए मुझे one thousand and one hundred and seven rupees चाहिए। मतलब है कि मुझे पूरा पैसा देना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग यहाँ पे बाई बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, ऑर्डर को प्लेस किया जाता है और यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो गया है। पहले मैंने टेन क्वांटिटी बाई किया था, अभी मैंने पाँच क्वांटिटी और बाई किया, तो उसकी वजह से यहाँ पे टोटल क्वांटिटी फिफ्टीन है, जिसे आप लोग यहाँ पे इस पोजीशंस में देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग वापस इस डैशबोर्ड में आएंगे और जब आप लोग stock को बाई करते हैं तो उस दिन वो stock आपको यहाँ पे पोजीशन टैब के अंदर दिखाई देगा। अगर आप लोग चाहते हैं तो यहाँ पे एग्जिट भी कर सकते हैं, आज ही उसको सेल भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं होल्डिंग cnc order है, मतलब है कि कैश एंड कैरी। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे से ये stock आपको होल्डिंग्स में दिखाई देगा, होल्डिंग्स टैब में आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको इस stock को सेल करने के लिए ऑप्शंस भी दिखाई देगा। तो ठीक है, इस तरह हम लोग Zerodha Kite में long term के लिए Stocks को परचेज कर सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।